कैसे आप सभी लोग एक बार फिर से स्वागत था आपका हमारे यूटूब चनल स्टडी भी थी होगे इसमें आज आपका जो टॉपिक है वो आपका आरो ए आरो की क्लास से समब देजाए ठीक है जो हमने लास्ट टाइम जो क्लास देखी थी आरो यारो की मैंने आपको बताया था इंडिया में जो एक्ट लिके आया थी ब्रिटिस गवर्मेंट वहां तक पढ़ाया था ठीक है अब इससे आगे का जो होगा हम लोग देखते हैं एकात क्लासेज पॉलिटी की देखते हैं इसके बाद एकात क्लासेज हिस्ट्री पॉलिटी हिस्ट्री इस तरीके से तरीके से तरीगा जैसे ही notification आउट होगा आप भी मत कहना कब होगा exact date बताओ exact date बत्चों किसी को पता नहीं रहता ठीक है ना मुझे ना किसी को वो आपका आयूग आपका declare करता है अधियाचन आयूग के पास है आपके विग्यापन आयेगा यह मैं सोचना कि कभी नहीं आएगा वो विग्यापन बहुत जल्द आपका release हो जाएगा क्योंकि आपके जैसी upper PCS का main से हो जाएगा या आपका जो positive रहे के तैयारी को साथ साथ रखना ठीक देखें आज आपका जो टॉपिक है वो है संभीधान का निर्मान यानि कैसे आखिर संभीधान का निर्मान होता है और यहां से मान के चलें अधिकान से आपने देखा होगा कि एक क्वेशन पेपर में आता ही आता है समीधान के निर्मान से ठीक है अच्छे से हम इस टॉपिक को समझेंगे देखें मैंने क्या मताया था ब्रिटिस ने अलग-अलग एक्टी लेका है थे 1947 तक के एक्ट को हमने पड़ दिया था समीधान निर्मान का मतलब क्योंकि हम ये मानके चलिए ब्रिटिस के जैसे हम अधीन थे जैसे ही ब्रिटिस ने सत्ता हमें सौपने की सोची यानि अभी दी नहीं सत्ता यानि भारत को भारत को रूल करने के लिए भारतियों को अभी सत्ता हस्तान अंतरिया ट्रांस्पर नहीं की है तो उसके लिए उससे पहले क्या था? एक संविधान का निर्मान किया जाना था, जिसके तहस इस देश का rule और regulation होता, यानि इस देश का सासन चलता, कौन rule करता, किस तरीके से सासन होता, किस तरीके से सिस्टम बनता, इन सब चीज़ों के लिए एक संविधान की आउस्यत्ता होती है, संविधान क्या है? एक मार्गे दर्शन की भूमिका निभाता है, एक दस्तावेज है, जो ये बताता है कि किसी देश का सासन किस प्रकार से चलेगा, सासन की परणाली क्या होगी, लोगों को क्या अधिकार होंगे, सरकार का गठन किस तरीके से होगा, इन सब चीज़ों की जानकारी के लिए एक दस्तावेज मान के चले, जिसको संविधान बोला जाता है, ठीक है? अब इसके निर्मान करना था, क्योंकि भारत आजाद होता, तो निर्मान में हमने ही देखने कि हमारे वंडे एक्जाम में फैक्ट क्या आ सकते है, यानि मैं डेफ्ट भी समझाऊंगा, आपको फैक्ट बताऊंगा, ठीक है? तो सबसे पहरे लिखे आप लोग संविधान सभा, यानि संविधान का निर्मान जो किया था, वो किसके द्वारा किया गया था, ये एक संविधान सभा द्वारा किया था, ठीक है? संविधान सभा, यानि कोई न कुछ लोगों की समिती होगी, एक सभा होगी, असेंबली होगी, उसके द्वारा इसका गठन किया गया था, सम्मिधान निर्माण किसके द्वारा किया गया था अगर पूचता है तो सम्मिधान सभाद वारा अगर कभी ये पूचता है कि भारत के सम्मिधान का निर्माण किसके द्वारा किया गया तो सम्मिधान का निर्माण किया गया था बच्चो सम्मिधान सभाद किया था पहला किस ने ये बताया, कुछ लोग जो मिलेंगे, वो बैठेंगे, उसको Constitution Assembly सम्मिधान सभाव हो रा जाएगा, उसका एक गठान होना चाहिए, मलब किसके दिमाग में ये उपजाई कि एक सम्मिधान सभा होनी चाहिए, जो इस देश के सम्मिधान का निर्मान करें, ठीक है, तो अगला Question लिखना आपको, सर्वपर्थम किसके द्वारा सम्मिधान सभा के गठन की बात की गए थी, ठीक है, लिखो, सर्वपर्थम, पूरा लिखना आपको, सर्वपर्थम किसके द्वारा सम्मिधान सभा के गठन की बात की गए थी, M.N.Roy के द्वारा, ठीक है, M.N.Roy क तो उस समय आप लोग को पताऊगा इंडियन नेशनल कॉंग्रेस इस देश के एक महत्तपूर्ण एक परकार की राज़नतिक पार्टी हुआ करती थी यारी इंडियन नेशनल कॉंग्रेस जिसका गठन 1885 मुवता दिसंबर उसने भी एक कहा था और पुचारिक रूप से ओफिसियली उसने भी एनॉस्मेंट किया था कि यार हाँ एक सम्मिधान का निर्मान करने के लिए सम्मिधान सभा होनी ची यारी कॉंस्टिटूचनल असें आधिकारिक रूप से सम्मिधान सभा के गठन की बात कप की थी ठीक से है यानि आधिकारिक रूप से सम्मिधान सभा के गठन की बात सभा के गठन की बात कप कईगी थी 1931 यानि कहीं न कहीं पहले M.N. Roy साप ने कहा 1934 कॉंग्रेस ने भी ये माना कि हाँ हमें एक सम्भिधान सभा के गठन करना चीए जो इस देश का क्या करें सम्भिधान का निर्माण करें चलो सब चीज ठीक हो गया तो जब इनने कहा इनके एक बहुत बड़ी व्यक्तित्त हुआ करते तो इंडियान नेशनल कॉंग्रेस के उनका नाम था जवाहालाल नहरू जवाहालाल नहरू ने भी ये माना कि सम्भिधान का निर्मानिक सम्भिधान सभा करेंगी जोकी वयस्क मताधिकार के द्वारा चुनी जाएगी के गठन की बात यानि नेहरू जी ने भी 1938 में ये माल लिया किया रहा एक संभिधान सभा होगी और इसका काम क्या होगा संभिधान का निर्माट अब बात आई किया रही संभिधान सभा जो होगी वो किस से मिलके बनेगी यानि वोएसक मतादिकार वोएसक मतादिकार यानि वोएसक मतादिकार मतलब होता है जो ऐसे वेक्टि जो उस age criteria को पार करते हैं वो वोट दे सकते हैं तो नहिरू जी ने भी 1938 में क्या माना कि हाँ वो एस कुमताधिकार के आधार पे संभिधान सबाखा क्या कर सकते हैं गठन कर सकते हैं तो आखिरकार British को ये चीज़ स्विकार करने पड़ी यानि British government ने इस proposal को क्या कर लिया accept कर लिया यानि British कारवरा इस प्रस्ताव को क्या किया गया स्विकार किया गया और वो जो प्रस्ताव था वो था अगस्त प्रस्ताव घलाया ठीक है अगर कभी question या आता है अगस्त प्रस्ताव कब लाया गया था तो 1940 में लिखाऊंगा मैं आपके सिर्फ ही एक्जाम की दिश्टे से बताऊंगा ठीक है यानि अगस्त प्रस्ताव क्या था बिटिस गवर्मेंट के द्वारा इस चीज को एक्सेप्ट करना कि हाँ हम संभीधान सभा का गठन करने को मंजुरी देते हैं जो कि वयस्क मताधिकार के कैसे होगा उसको बोला गया क्रिफ्स मिशन ठीक है तो इन्होंने एक मिशन भारत भेजा जिसका नाम था क्रिफ्स मिशन और क्रिफ्स मिशन भारत का वाया पूस्ता है तो 1942 में एक मिशन भारत आया था जिसका नाम था क्रिफ्स मिशन और क्रिफ्स मिशन का मुख्य काम क्य था कि ये सम्विधान सभाज जो होगी भारत में, यानि स्वतंत्र सम्विधान निर्माण है तू, ब्रिटिस प्रस्ताव था और इसको मुस्लिम लीक दोरा अस्विकार कर दिया गया था, ठीक है? ये क्या था कि रिप्स मिशन? ब्रेकेट में लिखो, स्वतंत्र भारत है का अध्यक्स स्टेफ़ाड क्रिप्स थे इसलिए इसका नाम क्रिप्स मिशन पढ़ा तो इस क्रिप्स मिशन को बच्चों मुस्लिम लीग एक सस्ता हुआ करते तो मैं हिस्ट्री में पढ़ाऊंगा उसने माना कर दिया दो सस्ताइं चल ली थी पैरलल एक था इंडियन नेशन कॉंग्रेस एक था मुस्लिम लीग मुस्लिम लीग ने का ना हम इसको स्विकार नहीं करते हैं हम सिर्फ और सिर्फ स्वायत चाहते हैं दो देश यानि उसने कहा ये भारत एक ही न रहके दो कंट्रियां बनेंगी दो स् अगिस्तान होगा इसलिए हम ये नहीं चाहते हैं कि स्वतन्त भारत के लिए एक समिधान का निर्माड हो इस प्रस्ताओं को मुस्लिम लीग द्वारा अक से एकसेप्ट नहीं किया गया मना कर दिया गया और उसने कहा हम लोग क्या चाहते हैं एक स्वतन्त राष्ट चाहते भारत से हटके तो मुस्लिम लिग दोरा इसको accept नहीं किया गया तो यह यही पर dump हो गया ठीक है उसके बाद British सरकार ने एक mission भेजा भारत में जिसको बोला गया cabinet mission क्या बोला गया cabinet mission और यह cabinet mission जो आया यह था बच्चो 1946 में भारत आये था और इसमें जो थे तीन सदस्य हुआ क और तीन सदस्य कौन कौन थे यह question भी पूछता है कि cabinet mission के अंदर कौन कौन तीन सदस्य थे इस्टेफ़र्ड क्रिप्स पैंथिक लॉरेंस और अलेकजेंडर यह तीन मेंबर थे जिसका अध्यक्सता पैंथिक लॉरेंस यानि cabinet mission भारत कब आया पूछता है तो 1946 में कितने सद सदस्य उन तीन सदस्य के अगर मैं नाम यहां लिखूँ तो confuse मत होना ठीक है यहां पर लिख देता हूं देखो cabinet mission के सदस्य कौन कौन थे पैंथिक लारेंस पैंथिक लॉरेंस इस्टेफर्ड क्रिप्स यह यही आला क्रिप्स जो उपर mission लिखा है ठीक है इस्टेफर्ड क् में वो थे अलेकजेंडर अलेकजेंडर ऐसे लिख दो ठीक है यह तीर मेंबर इसके सदस्य तो अगर क्रशन यह पूछता है कि जो cabinet mission था भारत कब आया था आप इसली बता दोगे और इसने जो था दो सम्मिधान सभाओं के निर्मान को की गठन की बात को स्विकार नहीं कि मतलब कहरे का मतलब ब्रिटिस ने इसको क्यों भेजा cabinet mission को वो इसलिए भेजा कि वो यह देखे कि अगर हम भारत को या इस देश को सत्ता हस्तानांतित करें यानि इनको पावर दें तो यह सम्मिधान सभाज होगी यानि जो सम्मिधान का निर्मान होगा वो सम्मिधान सभा के द्वारा किया जाएगा यानि स्वतंतर भारत के लिए सम्मिधान का निर्मान कैसे हो इस चीज के लिए भारत आया था ठीक है तो इसलिए क्या किया इसने कहा दो सम्मिधान सभाएं बनेंगी ऐसा नहीं होगा जैसे मुस्लिम लीग क्या करती ना हमारी अलग सम्मिधान स और इसने क्या कर दिया हम माना कर दिया है इसने का नहीं ऐसा नहीं होगा बैधी ब्रेकेट मैं लिखिलो इसके sucks जा कुछ प Almighty जलते कि ऐसे ऐसा किया जाएगा वो कुछ हद तक स्वतंत्र होगी अब उस्ते स्विकार कर लिया अब हमें यह नहीं पढ़ना कि इसके क्या क्या पॉइंट थी क्या नहीं थे वह आपका बहुत डेफ्ट हो जाएगा इतना नहीं जब कैबिनेट मिशन में प्रॉपरली लिए थी कि एक गठन होना चीए जो कि समिधान सभा का जो गठन होना चीए था यानि जो बहुत लंबे समय से बिचार चल लाता 1934 में 35 में 38 में 42 में 46 में आखिर का समिधान सभा का गठन होई गया और किसके प्रस्ताव पे हुआ फाइनली कैबिनेट मिशन अगर यह कभी क 1946 में यानि समिधान सभा का फाइनली जो गठन किया गया वो कप किया गया था आपने आपने नौमबर 1946 में ठीक है अगर क्वेशन पूछता है कि समिधान सभा का गठन कभवा नौमबर 1946 में इसका गठन होई यह याद अखना और बच्चो इसके कुल सदश्य पूछता है य यानि समिधान सभा में प्रारभ में चो सदस्य थे, वो कुल सदस्य थे 389, अब 389 ऐसा नहीं कि एकी जगह से आये थे, ये अलग-अलग जगह से आये थे, कहां-कहां से आये थे मैं बताता हूं, देखो, इस 389 में से 292 मेंबर, मैं स्वारी 296 मेंबर ऐसी जगह थे जहां British ड के द्वारा direct rule किया जाता था, किसी राजा महराजा के तहद रूल करके, British government, अपने governor, जो होते थे प्रांतु में, उनके माधियम से अगर रूल करती थी, तो वो British भारत से कितने मेंबर चुनके आये थे, 296 मेंबर यहां से चुनके आये थे, इसके अलावा ध्यान रखना, इसमें से 4, 93 जो सदसे थे, वो देशी रियासतों से थे, ठीक है, 93 के कहां से थे, देशी रियासत, देशी रियासत एक ऐसा भाग था, जहां पर राजा महराजा सासन करते थे, British के अधीन, यानि British direct rule न करके, देशी रियासत यानि राजा महराजा रूल करते थे, यहां से कि 200 बयान भी तो डारेक्टिव ब्रिटिस भारत से आये थे, चार सदस्य ब्रिटिस कमिशनरी से आये थे, कमिशनरी शेतर हुआ करता था उसनायें पे, जहां कमिशनर बैड़ता था, वहां हर जगह से एक-एक मेंबर चुनके आये था, तो इसको चाहो तो ऐसे लिख दो, यह है टोटली वो कहां से आये थे अपने आप में, यह मतलब जो प्रांत हुआ करते थे, ठीक है, यानि ब्रिटिस भारत, टोटल है तो ब्रिटिस भारत, इसको ब्रैकेट में प्रांत लिख दो, जो छोटे-छोटे प्रांत थे उस आये, और यह जहां पर कमिशनर बैड़ता था टीक, अब ओबर ओल, अगर आपसे प्रिटिस भारत शी कितने थे, टोट्रिक तो जोटके आपना लगभग कितना है, 389, टीक है, अब देखो बच्चो, इस सम्मिधान सभा का जो मुख्य काम था, वो था इस देश के लिए सम्मिधान का निर्मान करना है, तो क्रिशन पू मितान सभा के द्वारा इसका निर्माण किया गया अब इसके जो मेंबर थे आखिर इनका चुनाव कैसे हुआ फिर चुने कैसे गये यानि इनको इलेक्टिक इसने कर दिया कहां से यह आए यह भी बड़ा कुश्यन उठते हैं ऐसे तो पारिसियलिटी हो जाएगी कैसे पता च जन सेंग्या थी तो सबके सब सम्मिधान सभा में बैठके सम्मिधान मनाएं कुछ लोगों को सम्मिधान मनाने का अधिकार था जिसको सरोसम्मति से हमने चुन के बेजा था हमने नहीं चुना था हमने जिनको चुना था उनके द्वारा उनको चुना गया था यानि जैसे र जो चुना हुआ था सबसे पहले वो किस आधार पर वा था वो भी देखेंगे तो सबसे पहले बात आती इनका सीट आवंटन यानि जो प्रांतों को सीट आवंटन हुआ था किस आधार पर किया गया था यानि कहने का मतलब जो प्रांत और ये थे उसको सीट आवंटन किस आध मेरेंगे कहने का मतलब जो यह 296 से प्रांट होंगे उससे कहा गया कि भाई तेरे एक प्रांट में जैसे सपोज इतनी जंशिक है तो इतने पर एक होगा इतने पर दूसरा जैसे सपोज 5 लाग पर एक कर दिया या 10 लाग पर एक कर दिया तो जहां 50 लाग है तो 5 सीट हो जाए तो सोचिए कि 296 में से हर जगे से लोग चुनके आये थे तो सीट आवंटन की साधार पर हुआ आता है तो अपने आप में क्या बताओगे जन्शंग्या की आधार पर दूसरी चीज जो ब्रिटिस प्रांत था बच्चो ये वाला ब्रिटिस भारत जो बोल ले हम लोग यहाँ पर किस-किस बर्ग का प्रतिनी जित्त था वो देखो ब्रिटिस प्रांत में तीन कैटेगरी तीन समुधाई से लोग आये थे एक था मुसलिम, मुसलिम लोग चुनकर आये थे, दूसरे थे सिख और तीसरे थे बच्चो अन्य अन्य का मतलब मुसलिम और सिख को छोड़के जाकि बाकी जो बचे वो इसके अंदर आएंगे ठीक है, मुस्लिम, सिख और अन्य, ये तीन कम्यूनिटी से लोग चुन कर आए थे, मुस्लिम, सिख और अन्य, जहां पर मुस्लिम है ठीक है, जहां सिख है ठीक है, बाकी जो मुस्लिम और सिख को छोड़ के जो बचे वो अन्य के अंदर आए, इन भागों से क्या हो था, उसके bracket में लिखो उनके राजा के द्वारा चुनने जाते थे यानि उनके राजा इलक्ट करके भेज देते थे उसके bracket में लिख देना उनके राजा के द्वारा यानि उनका जो राजा महराजा होता था देशी रियासतों का पर्तिनिजित्तु का चुनाव उनके परमुक करते थे यादक ना ठीक है उनके राजा या उनके परमुक की दारा उनको चुनाव किया दाता था ठीक अब सबसे बड़ी बात आती है बच्चो ये जो चुनाव था ये चुनाव आखिर इस Constitutional Assembly का किया किसने क्या हमने वोड दिया नहीं दिया हमने हमने जिन लोगों को प्रान्तू में भेजा था आज की टाइम के राज जिमान ने उनको चुना था ठीक हमने डारिक्टरी नहीं चुना था किसे सिस्टम से हुआ था वो एकल संकरमनी मत पढ़ लाली आनुपाति या नि जो सिंगल ट्र सिमित था यानि लिमिटेट था उसके लिए कुछ कंडिशन लगा रही थी हर किसी ने वोट नी दिया वो सिमित था और सिमित था वह इसके मताधिकार के आधर पे उसमें क्या हुआ था वोटिंग हुई थी इतना आपको ध्यान रगना है ठीक है इससे आगे आप लोग देखें तो मताधिका लिखें सिमित था कभी अगर पूछता है कि समिधान सभा के लिए जो वोटिंग हुई थी क्या हर किसी ने की आप बताओगे नहीं जी हर किसी ने नहीं की मताधिका जो था लिमिटेट था ठीक है सिमित हुआ करती थी मताधिका दूसरा जो चुनाव था क्या डारिक्ट था नहीं आप बोलोगे इंडारिक्ट था यानि अपर्तियक्स अपर्तियक्स का मतल़ जहां जनता डारिक्ट बोट ने देखे जनता ने जिनको चुनाओगा वो लोग उनको चुनाओगे यानि डारिक्ट जनता इंगॉल्ब नहीं होगी इसको इंडारिक तो आप ये मानके चलिए एक समिधान सभा का गठन हो रहा है जो इस देश का समिधान बना रही है और उस समिधान सभा में इतने मेंबर है इन लोगं को partially elect हुए, partially nominate हुए है हर किसी को seat का distribution किया है जनतार ने direct vote नहीं दिया प्रांतू से ही चुन के आये थे ठीक है इतना आप समझगेगी एक समिधान सभा का गठन होने जा रहा है ठीक है जो इस देश के समिधान का निर्मान करेगी finally समिधान सभा के लिए चुनाव आई जित कियेगी यह question पूछाता है एक बार lecturer के pre में आयो गए ठीक है समिधान सभा के चुनाव कब हुए थे यह question आये था तो जो constitutional assembly है इसके लिए जो चुनाव हुए थे बच्चो वो जुलाई और अगस्त 1946 में हुए थे ठीक है जुलाई अगस्त 1946 में हमारे constitutional assembly के लिए क्या हुए थे election हुए थे और ही जो election हुए थे कितने seat पे हुए थे 296 seat पे जो मैंने भी distribution बताए उपर देखो जहां 296 क्योंकि बाकी 93 तो देशी रियास तो उसे हो रहे थे देशी रियास तो क्या उनके जो परतिनी जी थे उनके जो राजा महराजा थे वो उनकुछ उनके बेशती थे उनके लिए election नहीं हुआ सिर्फ कितने seat पे हुआ 296 अब जब चुना हुआ तो इसमें जो पार्टी बनी सबसे ज़्यादा बड़ी पार्टी बनी इंडियन नैसनल कॉंग्रेश उसको मिले इसमें 208 seat ठीक है ऐसे देखो भारती राष्टी कॉंग्रेश को इसमें मिली 208 seat ये भी क्वेशन पूछता है कि भारती राष्टी कॉंग्रेश ने जो चुना हुए तो सम्मिधान सबा के लिए उसमें कितनी seat है जिती मुस्लिम लीग ने जिती बच्चों समें 73 seat है ठीक है देशी रियासत जो थे उस समय जो 93 seat में ने बताई थी वो भर नहीं पाई सम्मिधान सबा में वो सारे के सारे 93 फिल नहीं हुए क्योंकि कई देशी राजाओं ने या माराजाओं ने सामिल होने से ही मना कर दिया उसने कहा ना हमें नहीं होना है सामिल ठीक है जोलाय अगस्त में इसके लिए चुना हुआ अब नोट करके लिखो देशी रियासतों के नोट करके लिखना निचे देशी रियासतों के 93 seat भर नहीं पाई क्योंकि कई देशी रियासतों ने समितान सबा में सामिल होने से मना कर दिया था ठीक है मना क्यों किया वो बात के बात आएगी वो तो अभी हम सिर्फ यह देखेंगे ठीक है अगला इसके बाद यह देखना महत्मा गाधी नोट करके लेखो वहाँ पर दो सक्सियत थी एक तो महत्मा गाधी जी थे प्लस मुहम्मद अली जिन्ना इन्होंने समिधान सभा में भाग नहीं लिया समिधान सभा के सदसिन नहीं थे ठीक है थ्यान रखना एक अभी कोशन बूचता है कि इनमें कौन समिधान सभा सदसिन नहीं था बड़े ही नाम आते हैं गांधी जी और ये जो है सम्विधान सभा यानि Constitutional Assembly के मेंबर नहीं थे यह इत्यान रखना दूसरा सभा में लगबग सभी वर्ग का परतिनी दित्तो था सभी वर्ग का परतिनी तो मतल्दा इंडियन National Congress थी मुश्लिम लीग थी सिख थे मुश्लिम थे हिंदू थे और इसके अलाव भारती इसाहि थे एंगलो इंडियन थे SC थे, ST थे, महिलाएं थी हर किसी वर्गे को representation मिला था तो या दखना इसको यह point लिखने को आता आपका या सही यह गलत है सभी वर्गे का परतिन थे था या नहीं था बिल्कूल था इसमें ठीक है हर कोई तभी तो इस देश के सम्मिधान को accept किया गया सबके जारा बनना क्यों करते बताओ एक ही टाइब के लोग बनाते तो दूसरा की उसको accept करता ठीक है इसलिए आपको ध्यान लखते है उसके बाद हुआ सम्मिधान सभा की पहली बैठक लिखो most important कर देना है सम्मिधान सभा की पहली बैठक जब election हो गया तो वो बैठने आये उनकी बैठक हुई चुना उसके बाद ठीक है यह हुई थी बच्चो 9 दिसंबर 1916 को कब हुई थी 9 दिसंबर 1916 को Muslim League को यह लगा कि हमारी seat कम है भाई इसमें हमारी चले गी या नहीं चले गी उसने बहिसकार करना शुरू कर दिया उसने का ना हमें नहीं बैठना है भई तुमारी समिधान समा में उसने क्या कर दिया ब्रैकेट में लिखो Muslim League द्वारा बहिसकार यानि वो नहीं बैठे इसमें ठीक है क्योंकि उनको पता चल गया था कि यार हमारे तो number of seat कम हो रही है हमारी चलती नहीं चलती समिधान उनको इस प्रकार से कुछ लोग अपनी राजनितिक रोटी सेखने के लिए अलग राष्ट की मांग करते ही रहे रहे थे ठीक है उसके बाद जो इसकी पहली बैठक हुई इसमें जो हिस्सा लिया इसके अस्थाई जो अध्यक्स थे इस जिसके चया पासन थे जो वो थे सचीदानन्द सिनहा जी ठीक है सचीदानन्द सचीगर्गो सचीदानन आजाओ फिर पूरा जाओ ठीक है सचीदानन सिनहा जी इसके क्या थे बच्चो अपने आप में पहले अपने अपमें अस्ताई अध्यक्स होपा करते थे जो कि इसके सबसे वरिष्ट यानि सबसे अपने आपमें जो senior पसंथे वही थे ठीक है उसके बाद इसका permanent पहली स्ताई अध्यक्स मिलते है अपने आप में इस्थाई अध्यक्स थे ठीक है और जो की कप सीट समाली उन्नी गद्धी दो दिन बार 11 दिसंबर 1946 को उन्नी क्या समाली कमान समाली ठीक है इसके उपाध्यक्स कौन थे? क्वेशन आता है कि सम्विधान सभाके उपाध्यक्स थे ठीक है उपाध्यक्स उपाध्यक्स कौन थे? सम्विधान सभाके वो थे बच्चो H.C. मुखर जी ठीक है ये भी आता क्वेशन में सम्विधान सभाके उपाध्यक्स कौन थे? H.C. मुखर जी ये भी ध्यान रखना ह ठीक है, और उपाध्यक्स आपने ध्यान रखी लिया, तो एक और बहुत important चीज आपको ध्यान रखनी है, वो यह रखनी कि इनके सम्वेधानिक सलाहकार, constitutional जो advisor थे, advice दो देते थे, सम्वेधानिक सलाहकार, B.N. Rao लिखो, कौन थे, B.N. Rao, B.N. Rao क्या थे, इसके सम्वेध सम्वेधानिक सलाहकार हुआ करते थे, यह बहुत important question है, ठीक है, अब जब हुआ, जब सम्वेधान सभा के member आए, एक बहुत महत्तुपूर्ण चीज सम्वेधान सभा में प्रस्तुत की गई, उसको बोला गया उद्देशी प्रस्ताव, उद्देशी प्रस्ताव यह बतात है कि उद्देशी प्रस्ताव सम्वेधान सभा में कब प्रस्तुत किया गया, यह किया गया था 13 दिसंबर 1946 को, ठीक है, 13 दिसंबर 1946 को किसके द्वारा, जे एल नहिरू जी के द्वारा, यानि जो हलाल नहिरू के द्वारा, जो 13 दिसंबर 1946 को सम्वेधान सभा में क्या प्र के रहेंगे, उनके लिए सामाजी आर्थिक राजिनितिक न्याई की बात कहेगी, सभी को धर्म उपासना और ये सब चीजों की स्वतंतता की बात कहे गई बिचार करने की स्वतंता होगी घूमने की स्वतंता होगी यानि बहुत से प्रस्ताव इसके अंदर लाए गए थे और वो जो उद्देश से प्रस्ताव था बाद में उसमें कुछ पॉइंट आगे पीछे करके आपने Constitution का प्रियम्बल सुना होगा हम भारत के लोग भारत को एक संप्रभू स्वतंत गणराज जिवाला सुना होगा आपने शिक्स सेवन्थ की बुक में भी लिखा हो था प्रियम्बल वही प्रियम्बल जो था ये उद्देश से प्रस्ताव का ही एक परकार का थोड़ा सा चेंज करके जो मेन रूप आया वो सम्विधान में प्रियम्बल के रूप में देखने को मिलता है यही उद्देश सी प्रस्ताव को आगे जाके प्रियम्बल बोला गया उसमें कुछ चेंजेज हुए थे तो उद्देश सी प्रस्ताव किसके दौरा पेस किया गया नहिरू जी के दौरा और कब किया गया था 13 दिसंबर 1904 को ठीक है इसमें ये काया था कि हम लोग एक भारती स संग बनाएंगे भारती जो यूनियन होगा उसमें ब्रिटिस भारत के सभी छेतर होंगे भारत के सभी राज्य होंगे और ऐसे भाग भी सामिल होंगे जो इसमें सामिल होना चाहता है ठीक है इसके अलावा इसमें बोला गया था हमारी सक्ति का स्रोत कौन होगा भारत की जनता होगी सभी को समाजिक आर्थिक राजनितिक न्याई मिलेगा अउसर की समानता मिलेगी कानून के समक्ष सब समान होंगे विचारेम अभिव्यक्ति की स्वतनता होगी प्रहमन घूमने की स्वतनता होगी आप यूनियन संगठन बना सकते हैं इसके अलावा जो अल्पसंक्या हो उद्देश से प्रस्ताव लाया तो उसको स्विकार कब किया गया था 22 जनवरी 1947 को लिखो most important कर देना उद्देश से प्रस्ताव को कब स्विकार किया गया था except ठीक है 22 जनवरी 1947 को समिधान के सभा के द्वारा इसको क्या किया गया था accept गया था कि हाँ हम इस समिधान सभा में इस उद्देश से प्रस्ताव को स्विकार कर रहें और इसके जो key point है feature है मैंने आपको बता दिया ठीक है सभा से कहा गया तुम ही क्या हो अपने आप में संसत हो यानि तुम इस देश की पहली विधाय का हो जसे जब सम्मिधान सभा इस देश की पहली संसथ भी थी या मैंने अगर आपको पढ़ा है अगर आपको याद होगा क्यों क्योंकि उसके दो काम होगे थे एक तो यह कहा था जब तक प्रॉपली संसथ का गठन नहीं हो जाता चुनाओ कि तब तक आप कानून बनाओ इस देश के लिए प्रसाद हुआ करते थे ठीक है तो नोट करके एक पॉइंट लिखो सम्मिधान सभा ने संसथ के गठन तक विधाईका यानि अपने आप में पाल्यमेड लिख दो प्राकर में जो भी है आप समझ जाओगे लेजिस्लेचा कि वो सम्मिधान सभा दोनू के रूप में काम किय या विधाईका के रूप में इसके अध्यक्स जीवी मावलंकर थे ठीक है जीवी मावलंकर थे जबकि सम्मिधान सभा के रूप में इसके अध्यक्सर राजेंदर परसाद थे यानिilli parallel दोनू कामी अपने आप में कर रहे थे ठीक है अब जलसी इसका एक्ट पास हुआ समिधान सभा में सदस्यी, यह जो होगे बच्चो चेंज जो होगे, क्यों ор 229 यह कहा थे प्रिटिस प्रांट यह चेंज हो गया था ठीक है? ब्रिटिस प्रांट से थे, मुस्लिम लीग ने छोड दिया था बागी सेवंटी जो ते देशी रियासत से थे इस प्रकार से इसमें क्या आ गया? चेंज आ गया ठीक है? अब यह क्यphon कर रहे थे? मुस्लिम लीग के प्रथक होने के बाद सम्मिधान सभा में कितने सदस्य पचे यह कुशन यह पूशता है 77.1947 के बाद पास होने के बाद सम्मिधान सभा में कितने सदस्य बने 299 सदस्य बने ठीक है अगला point लिखो सम्मिधान सभा के कुछ अन्यकारी क्या लिखोगे सम्मिधान सभा के कुछ अन्यकारी यानि उसके अदर क्या कुछ वर्क थे जैसे इसने क्या किया राश्टी ध्वज को कब अपनाया लिखो सम्मिधान सभा ने राश्टी ध्वज अपनाया बहुत important question इस देश के राश्ट्री गान को अपनाया था इसके अलावा लिखो राश्ट्ट्री गान को अपनाया था राश्ट्री गान प्लस राश्ट्री गीत लिख दो राश्ट्री गीत को कब अब मैं था question आपका ये रहेगा home market ठीक है दोनों के answer देना option बता देता हूँ चार विकल्प हैं ये पता चल जाएगा कि कितने इंटरस्ट से देखते हो या पढ़ानी के कुछ फाइदा है नहीं समिधान सभा ने राश्ट्री गान वो राश्ट्री गीत को कब अपनाया था ये आपका question मार के रहेगा है ये आपको आना चाहिए ठीक है और इसके उसके बाद क्याओते पहले राश्ट्रपाती राजेत्व परचाजी 24 जन्य 50 को बने थे ठीक है तो अब इस टोटल समिधान जो सभा थी उसको समिधान निर्माण में समई कितना लगा लिगो समिधान निर्माण में समई में समई इतना समय लगा था इस सम्मिधान को निर्माण करने में दो वर्सी 11 माँ 18 दिन और कुल इसकी जो हुई 11 बैठक कभुई और अंतिम बैठक 24 जन्वरी 1950 को हुई ठीक है कुल बैठक लिखो इसकी सम्मिधान सभा की कुल बैठक कुल बैठक 11 बैठक हुई ठीक है अंतिम बैठक लिखो किस दिन ये अंतिम बैठक वी इन की यह भी बच्चो 24 जन्वरी 1950 को चबी जनवरी 1950 को और उसके दो दिन बार लागू कर दिया गया समिधान लागू लिखो समिधान लागू लिखो 26 जनवरी 1950 को ठीक है इस पूरी कहानी में आपके एक दो फैक्टे एक्जाम में आही जाते हैं इस चीज को आप लोग क्या करोगे ध्यान में रखोगे ठीक है होफुली ये जो चीज है आपकी समझ आई होंगी आप इसको रिवाइस करना और होममर्क के रुपर लुशैंट से भी इस टॉपिक को बहुत अच्छे से आप लोग क्या करना प्रिपेर कर लेना ताकि आपकी एक्जाम में कुशन गलत ना हो फिर मिलते हैं अगले से अच्छे से पर अपना ध्यान रखेगा थैंक यू